हेलो दोस्तों, my name is Vinay Kumar and my YouTube channel is Vinay team teaching. दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नई story लाया हूं जिसके माध्यम से आप English padhna sikhenge और साथ ही साथ आप नए-नए वर्ड का मीनिंग भी आप जानेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है vinay team teaching को, तो सबसे पहले जाके हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और जितना हो सके दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। अब दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों story का नाम क्या है? The grapes are sour. दोस्तों ग्रेप्स का मतलब होते हैं अंगूर, ईएस लग गया मतलब बहुवचन, कई सारे अंगूर हैं। आर मतलब होता है दोस्तों हैं, आर का मतलब हो होता है, लेकिन यहाँ पे देखो दोस्तों यहाँ पे कई सारे अंगूर के बारे में बात हो रही है, यानी कि यस का मतलब बहुवचन मतलब कई सारे हैं, तो दोस्तों उसके साथ आप आर लगाए हैं। और सावर का मतलब होता है खट्टा, S O U R sour, sour मतलब खट्टा। कोई भी चीज़ खट्टा हो जाए, जैसे अंगूर खट्टा है या फिर आम, कच्चा आम रहता है तो वो भी खट्टा ही रहता है। तो बहुत सारे ऐसे चीज़ें जो चीज़ खट्टा लगता है उसको सावर बोलते हैं, S O U R sour, sour मतलब खट्टा। तो दोस्तों इस, इसका मतलब आप समझ गए, यानी कि अंगूर खट्टे हैं। इसका मतलब story का नाम आप लोगों को पता हो गया। अगर आप लोगों को इसमें से जैसे ग्रेप्स का पता होगा तो मत लिखिएगा, अगर सौर का पता है तो आप ज़रूर लिखिए, नहीं पता है तो आप लिख लीजिएगा। I hope आप लोगों को अगर पता हो तो बहुत ही अच्छा है, नहीं पता होगा तो आप इसको ज़रूर लिख लेना। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, वन डे यानी कि एक दिन, अ हंगरी, दोस्तों hungry fox came to a vineyard, ये पूरा सेंटेंस है दोस्तों। दोस्तों वन डे मतलब होता है एक दिन, अ हंगरी का मतलब होता है अ हंगरी फॉक्स। यहाँ पे ए मत कहना है, इसका प्रोनाउंसिएशन दोस्तों होता है आ, ये नहीं होता कि ए, आ हमेशा आप बोलना आ। कहीं पर अगर आपको जैसे यहाँ पे आ हो गया, ए यहाँ पे भी आया तो ए मत बोलना, यहाँ पे बोलना आ। तो वन डे एक दिन एक हंगरी लोमड़ी, लोमड़ी फॉक्स, लोमड़ी केम टू अ वाइनयार्ड। दोस्तों केम मतलब आई, टू हमारा केम टू, गो टू, इस तरह से जो होता है ना, तो सेंटेंस में टू लगता है दोस्तों। अब वाइनयार्ड, दोस्तों वाइनयार्ड का मतलब क्या होता है? दोस्तों वाइनयार्ड का मतलब होता है अंगूर का बगीचा कह सकते हैं, अंगूर का बगीचा होता है दोस्तों, यही होता है। तो वन डे एक hungry fox came to a vineyard, एक दिन एक हंगरी हम भूखी लोमड़ी आई, अ, अंगूर के बगीचे में।
I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया, आ गया होगा। और ये सेंटेंस तो दोस्तों पास्ट इंडिफिनिट टेंस का सेंटेंस है दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया कि एक दिन एक हंगरी लोमड़ी जो है, भूखी लोमड़ी कहाँ आई, बाइनियार्ड यानी कि अंगूर के बगीचे में आई। ही सा, दोस्तों सी का सा यानी कि ये भी सेकंड फॉर्म है दोस्तों, और ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस का ही है। तो ही सा उसने देखा, बंचेस का मतलब होता है गुच्छा, चाहे गुच्छा दोस्तों जैसे मतलब अंगूर का गुच्छा हो जाए या फिर लीची का गुच्छा हो जाए, तो ये सभी जो चीज़ होते हैं जो गुच्छा जैसा रहता है, तो छल्ला का जो गुच्छा होता है ऐसा भी बोल सकते हो। तो he saw bunches of ripe grapes hanging high on the vines. अब इसका मतलब आप समझिए, ही सा आपको ये तो पता ही हो गया कि ये पूरा सेंटेंस पास्ट इंडिफिनिट टेंस का ही है, क्योंकि ही सा उसने देखा, उसने खाया, उसने पिया, उसने नहाया, उठा, गाया, सोया, बैठा, जागा, रोया, नहाया। अगर किसी सेंटेंस के अंत में है तो आप जान जाइए कि पास्ट इंडिफिनिट टेंस का है। वो कौन सा सेंटेंस है? पास्ट इंडिफिनिट टेंस का ही है। तो ही सा मतलब उसने देखा, सी का सेकंड फॉर्म है, आप समझ जाइए। अगर आपको पता हो तो आप नोट कर लीजिए, नहीं पता हो तो आप नोट कर लीजिए, अगर पता हो तो मत नोट कीजिए, कोई बात नहीं। तो ही सा उसने देखा बंचेस ऑफ द राइप. दोस्तों राइप का मतलब होता है दोस्तों पका हुआ, ग्रेप्स मतलब अंगूर, हैंग मतलब होता है लटकना। हैंग का तीन फॉर्म होता है, ये हैंग, हैंग, हैंगिंग लिखा है दोस्तों, इनके तीन फॉर्म होते हैं, हैंग, हंग, हैंग, तीन फॉर्म होता है दोस्तों, हंग, हैंग, हंग। तो दोस्तों ये हैंग हो गया। उसके बाद में हाई, हाई मतलब ऊंचाई, ऑन मतलब पर, बाइंस का मतलब होता है अंगूर की तला, मतलब सॉरी लता, अंगूर की जो लता होता है, लता आप कह सकते हैं दोस्तों, जैसे आप लता पेड़ में जो होता है, लता उनकी जो पेड़ होती है ना, पेड़ में लताएं। तो ही सा उसने देखा bunches of ripe grapes hanging high on the vine. तो उसने देखा पके हुए अंगूर के गुच्छे ऊंचाई पर लटके हुए हैं, ऑन द बाइन, यानी कि बाइन का मतलब लटके हुए हैं, ऑन द बाइन यानी कि लताओं पर। अब आप लोगों को समझ में आ गया। उसने देखा, उसने क्या देखा, उसने देखा कि जो लताएं जो हैं ना, अंगूर की जो लताएं हैं उनकी ऊंचाइयों पर पके हुए अंगूर जो हैं लटके हुए हैं, लटके हुए हैं, अंगूर के गुच्छे जो हैं वो लटके हुए हैं। हिज माउथ स्टार्टेड, समझ में आ गया। उसने देखा कि पके हुए अंगूर के गुच्छे लट, ऊंचाई पर लटके हुए हैं और कहाँ पे, vines on, on the vines यानी कि, अ, अंगूर के लताओं पर। समझ में आ गया। हिज माउथ, हिज माउथ मतलब उसका मुंह, स्टार्टेड वाटरिंग यानी कि उसके मुंह में क्या हुआ, पानी आना शुरू होने लगा, यानी कि उसके मुंह में पानी आने लगा। स्टार्टेड मतलब होते हैं, अ, शुरू होना या चालू होना, इस तरह के। ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, ये भी ये past indefinite tense. He stretched, ये बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों, ये मीनिंग देखो, आग, हमें जहाँ तक पता है आप लोगों को ये इसका अर्थ बिल्कुल नहीं पता होगा। S T R E T C H E D, stretched का मतलब होता है दोस्तों, अ, स्ट्रेच्ड, स्ट्रेच मतलब बढ़ाया, जिसे, अ, आप आम को तोड़ने के लिए अपना हाथ बढ़ाते हैं या कोई चीज़ लेने के लिए आप अपना हाथ बढ़ाते हैं तो उसको दोस्तों बोलते हैं स्ट्रेच्ड। तो he stretched out his head to reach the grapes, उसने अपना हाथ बढ़ाया, अपना हाथ बढ़ाया रीच टू द ग्रेप्स, यानी कि रीच मतलब पहुंचना, पहुंचना होता है, ग्रेप्स मतलब अंगूर, मतलब उसने अपना हाथ बढ़ाया कहाँ, अंगूर को, अंगूर तक पहुंचने के लिए उसने अपना हाथ पहु-, बढ़ाया। But he found, but he, ये भी पास्ट इंडिफिनिट टेंस का ही है, बट ही फाउंड, ये देखो बट का मतलब लेकिन होता है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे ये प्रीपोजिशन है, ये क्या है, सॉरी कंजक्शन है। ही फाउंड, ही फाउंड मतलब पाना, फाइंड मतलब पाना, लेकिन यहाँ फाउंड ले, ही फाउंड देम, वो उसको पाया, rather to the high, rather high मतलब काफ़ी, और हाई टू का म-, टू, टू हाई का मतलब ऊंचाई पर। तो उसने क्या हुआ, लेकिन, लेकिन बट ही फाउंड देम, उसने उसे काफ़ी ऊंचाई पर पाया, यानी कि अंगूर को काफ़ी ऊंचाई पर पाया उसने। सो इसलिए ही jumped to get at them, so इसलिए क्या उसने किया, जब उसको काफ़ी ऊंचाइयों पर उसको पाई तो उसने क्या किया, ही जम्प्ड, उसने कूदा, गेट टू देम, उसने उसे पाने के लिए कूदा, यानी कि जंप किया, कूदा। उसने उसे, उसने उन, उनको, देम मतलब उनको होता है, उनको मतलब अंगूर को पाने के लिए वो क्या की, जंप किया, यानी कि कूदा। इवन देम, फिर भी he could not reach them. देखो ही मत, इवन देन मतलब होता है फिर भी, ही कुड सकता है, सकता है, देखो कुड मतलब देखो कुड, कैन, मे, माइट, इन तीनों का एक ही अर्थ होता है, सकता है, सका, पाया, तीन अर्थ होता है दोस्तों। तो सका, पाया या फिर हो सकता है, इनका मतलब होता है दोस्तों। और ये एक मॉडल्स हेल्पिंग वर्ब है, कुड एक मॉडल हेल्पिंग वर्ब है दोस्तों।
तो इवन देन मतलब होता है फिर भी, he could, he could not reach them, फिर भी वो उन तक, यानी कि उन तक नहीं पहुंच पाई, फिर भी वो उसे नहीं पा पाई, फिर भी जो अंगूर थे ना, अंगूर तक नहीं पहुंच पाई, नहीं पहुंच सकी या नहीं पहुंच पाई, इस तरह से बोल सकते हैं आप। He jumped again to again till he was completely tired. He jumped again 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 and again. He jumped मतलब वो कूदी, ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, ये, ये पास्ट इंडिफिनिट। ही जम्प्ड उसने कूदा, उसने बार बार, अगेन एंड अगेन मतलब बोलते बार बार, कोई काम जब आप बार बार करते हैं तो उसको अगेन एंड अगेन बोलते हैं। तो he jumped again and again, वो बार बार कोशिश किया, वो बार बार जो है दोस्तों कोशिश किया, पूरी जान लगा दिया, पूरी जान लगा दिया उसको पाने के लिए। बट क्या होता है, ही वाज कंप्लीटली टायर्ड, उसके बाद में वो बार बार कोशिश करती रही लेकिन उसको पाई नहीं। तो फिर होता क्या है, ही वाज कंप्लीट टायर्ड, बाद में क्या हुआ, वो पूरी तरह से थक गई थी उसको पाने के लिए। वो बहुत देखो क्या किया, कूदा, जंप लगाया, बहुत सारी कोशिश किया, लेकिन सब अनसक्सेस हो गया। और उसके बाद में क्या हुआ, ही वाज कंप्लीटली टायर्ड, वो वो जो है पूरी तरह से थक गई थी, थक चुकी थी, थक गई। एट लास्ट, अंत में आपको लोगों को ये देखो, ये भी जो है पास्ट में, ये, ये सेंटेंस है ही वाज कंप्लीट टायर्ड, यानी कि ये सेंटेंस हमारा क्या है, सिंपल सेंटेंस है और पास्ट सिंपल सेंटेंस है दोस्तों, और कैटेगरी नंबर वन के सेंटेंस है he was completely tired. At last अंत में क्या होता है, अंत में he gave up and left the place. अंत में क्या हुआ होता है, अंत में क्या होता है, एट लास्ट अंत में he gave up, gave up का, गिव अप का मतलब होता है छोड़ देना, और ये जो है सेकंड फॉर्म है, मतलब सेकंड फॉर्म है तो गे, ही गेव अप, उसने छोड़ दिया, क्या किया, छोड़ दिया, छोड़, छोड़ कर कह सकते हो, छोड़ कर, और लेफ्ट द प्लेस, उसने छोड़ दिया और वहाँ से जो है उस जगह से चली गई। लीव का मतलब होता है छोड़ना, किसी जगह से चले जाना, और लीव का, लीव का चलना मतलब लीव का मतलब छोड़ना। तो दोस्तों लीव का लेफ्ट हो गया, तो वो क्या हुआ, अंत में ही गेव अप, उसने क्या किया, छोड़ दिया। गेव अप मतलब छोड़ देना, उसने छोड़ दिया है मतलब छोड़कर उस जगह से चली गई।
अब आगे की सुनिए। He was heard saying, he was heard saying. Heard मतलब होता है, हार्ड मतलब कोई दिल, दिल से कहना, हार्ड वो दिल से कह रही थी, वो दिल से मैंने पूरी दिल से वो कह रही थी कि द ग्रेप्स आर सावर, यानी कि अंगूर खट्टे हैं। हु वांट्स सावर ग्रेप्स, कौन चाहता है खट्टे अंगूर खाना, यानी कि यहाँ पे खाना नहीं लिखा है, लेकिन आप, आप, आप ही कल्पना कीजिए, ही वांट्स सावर ग्रेप्स, यानी कि कौन चाहता है खट्टे, खट्टे अंगूर, मतलब कौन खट्टे अंगूर खाना चाहता है, इसका अर्थ यही होगा दोस्तों। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को ये वीडियो लेक्चर बहुत पसंद आया हो, आया होगा। दोस्तों यहाँ पे देखो मैं एक एक वर्ड को आप लोगों को तोड़ के बताया, इसका मतलब भी समझाया अच्छे से। यहाँ पे देखिए बाइनयार्ड, बाइनयार्ड का अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैंने बाइनयार्ड का मतलब बताया, अंगूर की बगीचा होता है दोस्तों। और बंचेस मतलब गुच्छा होता है, राइप का मतलब पका हुआ, जैसे राइप मैंगो हो गया, राइप ग्रेप्स हो गया, राइप कोई भी चीज़ हो जाए तो वो सारी, राइप्स पपाया हो गया, राइप्स बनाना हो गया, राइप। तो दोस्तों इस तरह हैंग मतलब तो लटकना, इनके तीनों फॉर्म के बारे में बताया, हैंग, हंग, हैंग, हैंग्ड। उसके बाद में हाई मतलब ऊंचाई होता है, बाइंस का मतलब होता है, अ, आप कह सकते हैं बाइंड, बाइंड का मतलब होता है दोस्तों, अ, बाइनयार्ड, जिससे मैंने बोला बाइन अंगूर की बगीचा, तो अंग, अंगूर की तला, अ, लता, लताएं। और उसके बाद हिज माउथ तो आप लोगों को पता है। तो इसका हर वर्ड मैंने आप लोगों को बताया। आई होप आप लोगों को इसमें से कुछ वर्ड भी, कुछ वर्ड सीखने को ज़रूर मिला होगा। और बहुत सारी इस-, इसमें मैंने हर सेंटेंस को बताया और ज़्यादातर क्योंकि इसमें प-, पास्ट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंस ज़्यादा थे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक बार फिर से आप लोगों को दोहरा देता हूँ, जिससे आप लोग एकदम कंफर्म यानी कि क्लियर हो जाए और अच्छे से आप इस स्टोरी को समझ पाएँ। तो दोस्तों ये क्या था, द ग्रेप्स आर सावर यानी कि अंगूर खट्टे हैं, ये हेडिंग था। उसके वन डे अ हंग्री फॉक्स, एक दिन एक बूढ़ी जो है, सॉरी वन डे एक हंग्री फॉक्स यानी कि, अ, भूखी लोमड़ी, अ, अ, अंगूर के बगीचे में आई। उसने देखा बंचेस ऑफ राइप यानी कि अंगूर के गुच्छे, अ, अंगूर पके अंगूर के गुच्छे, अ, ऊंचाई पर लटके हुए हैं ऑन द बाइंस यानी कि, अ, अंगूर की लताओं पर। His mouth started watering, his mouth starting watering, और उसके बाद में उसका जो मुंह था उसके मुंह में पानी आने, मैंने पानी आना शुरू हो, शुरू हो गया। He stretch, he stretched out his head to reach the grapes. वो उसने क्या किया, उसने, अ, बढ़ाया क्या, उसने अपना हेड मतलब होता है सिर, Sorry, he stretched out his to reach the grapes, माने उसके जो है he stretched out his head, उस बढ़ा माने बढ़ाया, उसने अपना हेड मतलब होता है सिर, जो मुंह होता है उसको पाने के लिए जो है तब, अ, अंगूर, अंगूर तक पहुंचाने की कोशिश मैंने बढ़ाया, वही कोशिश किया। But he found them rather, लेकिन he found them rather too high, लेकिन वो, वो काफ़ी ऊंचाई पर उसको पाया, वो उन, उनको काफ़ी ऊंचाई पर पाया, यानी कि अंगूर को काफ़ी ऊंचाइयों पर पाया, पाई। So he jump to get them, वो उनको पाने के लिए कूदा या कूदी। इवन देम अंत में, सॉरी इवन देन, आ, फिर भी he could not reach them, फिर भी वो उस तक नहीं प-, उन, उनको नहीं, उनको नहीं पा सकी। ही जम्प्ड यानी कि अंगूर को नहीं पा सकी। He jumped again and again, वो बार बार कोशिश करती रही, बार बार कूदती रही। ही जंप, ही वाज बार बार कूदती रही, बार बार, लेकिन क्या हुआ, बार बार कोशिश करती रही, लेकिन ही वाज कंप्लीट टाइम, बाद में क्या हुआ, वो पूरी तरह से थक गई थी। एट लास्ट अंत में ही gave up and left the place, अंत में वो उसको छोड़कर, अ, वो, वो उसे छोड़ दिया, छोड़ दी और उस जगह से चली गई। और ही, ही वाज हार्ड सेइंग, और वो दिल से कह रही थी, द ग्रेप्स आर सावर, यानी कि अंगूर खट्टे हैं, कौन चाहता है, अ, अ, खट्टे अंगूर। तो दोस्तों इस तरह से मैंने आप लोगों को बताया। दोस्तों यहाँ पे क्या है, accept defeat sportively, story, the moral story, यानी मोर, इसकी, इसका मतलब क्या है दोस्तों, इसका अर्थ क्या है दोस्तों, इस कहानी का मतलब क्या है दोस्तों, इसका, इस लेक्चर से हमें सीख मिलता है, खेल से हार स्वीकार करें, यानी कि जब भी आप किसी चीज़ की कोशिश करते हैं, जब आप नाकामयाब हो जाते हैं तो क्या होता है, आप क्या करते हैं, खेल से हार स्वीकार कर लेते हैं। मतलब जिस चीज़ से आप मान लो कि कोई चीज़ पे, अभी देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये अंगूर को पाने के लिए बहुत सारा परिश्रम किया, तो वो ये जो है देखो आप चित्र, आपको चित्र में ज़रूर ये चीज़ दिख रहा होगा, तो ये देखो बहुत बार कोशिश किया तो इसका जो कोशिश है वो असफल हो गया। तो इसने क्या कहा कि कौन खाएगा, मतलब कौन खाना चाहता है कि मतलब अंगूर, खट्टे अंगूर कौन खाना चाहता है या कौन पाना चाहता है, कौन चाहता है खट्टे अंगूर, तो ये ऐसा कह रही है। दोस्तों आई होप आप लोगों को ये वीडियो लेक्चर हमारा बहुत ही पसंद आया होगा और बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिले, मिले होंगे, नए नए वर्ड आपको सीखने को मिलेंगे, मिले होंगे, आपको सेंटेंसेस के बारे में पता होगा, आप हेल्पिंग वर्ब भी सीखे होंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो लेक्चर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया होगा ना, तो दोस्तों इस मेरे वीडियो को जितना हो सके आप सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो thanks for my watching video, good bye, take care. अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।